नमस्कार दोस्तों, welcome to the study power. इस वीडियो हम डिस्कस करेंगे रेलवे ग्रुप डी का जो रिजल्ट अभी कुछ दिन पहले आया था, उसके बाद में ये रिजल्ट कैंसिलेशन की क्या बात चल रही है और ये रिवाइज रिजल्ट आने की क्या कुछ बात चल रही है, वो कंप्लीट डिटेल में आपको बताने वाला हूँ। और कुछ स्टूडेंट्स हैं वो बोल रहे हैं कि ये घोटाला है, रिजल्ट नहीं घोटाला है, स्कैम है। तो ऐसे क्या कुछ हो गया कि इस रिजल्ट को घोटाला स्कैम का नाम दिया जा रहा है और क्यों इसका रिवाइज रिजल्ट और कैंसिलेशन की मांग हो रही है और क्या इसका अपडेट है, क्या ऑफिशियल्स कह रहे हैं, क्या रेलवे मतलब न्यूज़ चैनल्स कह रहे हैं, वो कंप्लीट मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और हमारे साथ बने रहिए। तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करें उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि इस रेलवे ग्रुप डी के रिजल्ट के रिगार्डिंग आपको सारी अपडेट हमारे चैनल पर मिलेगी और जो पी ई टी एग्जाम होगा आपका उसकी रिगार्डिंग में हम कंप्लीट अपडेट रखते हैं। तो आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए और अप टू डेट रहिए आने वाली सभी इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो आप देखें तो अभी कुछ दिन पहले ही रिजल्ट आया था और अभी आप देखें तो स्टूडेंट्स अपने प्रोटेस्ट पे सड़कों पे हैं कि इसका प्रोटेस्ट कर रहे हैं इसके खिलाफ, तो रिजल्ट दोबारा घोषित करो, ये मांग की जा रही है। रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट घोटाला, बेरोजगारों के साथ सरकार मजाक करना बंद करे, घोटाला घोटाला। आप देखिए तो इस इस तरह के स्लोगन्स बोले जा रहे हैं जगह जगह, पूरे ऑल ओवर इंडिया में ये प्रोटेस्ट स्टार्ट हो चुके हैं। कई जगह आप देखें तो अभी पिछले एक दो दिन में देखने को मिलेगी जगह जगह स्टूडेंट्स ने इसके प्रोटेस्ट किए। और आप देखें तो इसकी न्यूज़ भी न्यूज़पेपर्स में भी काफ़ी आई। आप देखें तो एन डी टी वी रवीश कुमार जी जो हैं उन्होंने इस मुद्दे को उठाया है कि काफ़ी सारे की प्रॉब्लम्स आ रही है इसमें, रिजल्ट्स में बहुत सारी कमियाँ बताई जा रही हैं। कमियाँ ये बताई जा रही हैं कि कई स्टूडेंट्स के मार्क्स इसमें जैसे हंड्रेड में से मार्क्स आने थे उसमें से उसके किसी के एक सौ दो आ रहे हैं, एक सौ दस आ रहे हैं, किसी के नौ सौ निन्यानवे तक की मार्क्स सुने हैं। तो उस ये सारी कमियां बताई जा रही हैं। और एक और सेकंड चीज़ है कि उसमें रॉ मार्क्स उनके जो पहले मार्क्स थे वो भी बताए नहीं गए रेलवे ऑफिशियल्स के बारे में, जिससे पता नहीं चल रहा कि स्टूडेंट्स को नॉर्मलाइजेशन में ऐसा हुआ क्या है कि जिससे स्टूडेंट्स के मार्क्स इतने कम हो गए या फिर थोड़े बढ़े तो बट इतने नहीं बढ़े, तो वो कुछ कंप्लीट ट्रांसपेरेंसी नहीं है। तो स्टूडेंट्स की वही डिमांड है, वो मैं कंप्लीट बताने वाला हूँ उनकी क्या डिमांड है। तो आप देखें तो अभी चार तारीख को ही तो इसका रिजल्ट आया था और स्टूडेंट्स ने उसी के जस्ट कुछ दिन बाद ही प्रोटेस्ट स्टार्ट कर दिया है और ये बोल रहे हैं कि ये एक घोटाला है, स्कैम है, लोग पैसे ले लेके मतलब इसमें लगा रहे हैं, ये इसमें हमें नहीं पता कितनी सच्चाई है, बट जो स्टूडेंट्स कह रहे हैं उनका पक्ष है ये। और आप देखें तो इसमें जैसे स्टूडेंट्स ने कहा है युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ बंद करें, आर आर बी में सौ में से एक सौ अड़तालीस मार्क्स आ रहे हैं, एक सौ नब्बे मार्क्स आ रहे हैं, तो ये रिजल्ट रद्द करो, रद्द करने की मांग की जा रही है। आप देखें तो इसमें तो आप देखिए जैसे ये पीयूष गोयल जी का जो अपना ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है, इसमें आप जैसे ये अभी इन्होंने ट्वीट किया तो सभी स्टूडेंट्स ने आर आर बी स्कैम को भी ट्रेंड कराने की कोशिश की। और अभी आप देखें तो इसके जस्ट नीचे स्टूडेंट्स की इतनी सारी कंप्लेंट्स हैं कि मतलब कुछ भी रेलवे मंत्री ट्वीट करते हैं उसके नीचे सारे आर आर बी ग्रुप डी वाले स्टूडेंट्स अपनी सारी प्रॉब्लम्स उसमें लिख देते हैं। तो आप जैसे तो मेनली तो उनका नॉर्मलाइजेशन से इशू है कि नॉर्मलाइजेशन में उनको कुछ ट्रांसपेरेंसी नहीं है, उनके रो मार्क्स नहीं बताए जा रहे और उसकी वजह से उनको मतलब एग्जैक्ट पता नहीं चल पा रहा कि उनके कितने मार्क्स आए हैं।
और आप उसमें देखें तो इसका सेकंड इशू है कि जो हंड्रेड मार्क्स का ओवरऑल मतलब होना था आफ्टर नॉर्मलाइजेशन, तो कुछ स्टूडेंट्स के उसमें एक सौ दो, एक सौ नब्बे, एक सौ पचास, नौ सौ निन्यानवे मार्क्स आ रहे हैं, तो उसके पीछे क्या रीजंस है? तो मतलब उनका कुछ तो ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। तो रेलवे ऑफिशियल्स उसके बारे में अभी कुछ नहीं कह रहे। और आप देखें तो पटना एक वहाँ पे है तो एक साथ सिक्सटी टू कैंडिडेट सेलेक्ट हो गए, तो उसके रिगार्डिंग भी कुछ मतलब ट्रांसपेरेंसी नहीं है, उसके रिगार्डिंग कोई नोटिस आया है बट स्टूडेंट्स उससे संतुष्ट नहीं है। और भी इसमें छोटी मोटी मतलब प्रॉब्लम्स हैं जो रेलवे ऑफिशियल्स उसको जवाब देने को तैयार नहीं है, कोई इसके ऑफिशियल रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है। तो इसी के रिगार्डिंग स्टूडेंट्स ने रवीश कुमार जो एन डी टी वी में प्रोग्राम है उनका प्राइम टाइम लेते हैं नौ बजे, तो उनको मैसेज भी किए, तो उन्होंने भी इस मुद्दे को लेके काफ़ी वोकल है और वो बोल रहे हैं इस पर। तो उन्होंने कहा है कि अभी जैसे रेलवे ऑफिशियल्स से भी बात करने की कोशिश चल रही है और आप देखें तो काफ़ी न्यूज़पेपर्स में भी आ चुका है, टी वी रिपोर्ट्स में भी चल रहा है। तो आप देखें तो इसमें जगह जगह प्रोटेस्ट भी हुआ है, मतलब स्टूडेंट्स ने रेल भी रोकी है और ऐसी भी खबरें आ रही हैं और काफ़ी सारी इसमें मतलब जगह जगह प्रोटेस्ट हो रहा है। रेलवे ऑफिशियल्स पे अभी प्रेशर बनना स्टार्ट हो चुका है, इसी वजह से उनके एक आधे नोटिस भी आए हैं। तो आप देखें तो इसमें मोस्ट प्रोबेबली आप हो सकता है कि इसमें ये रिवाइज रिजल्ट आए आपका। तो आप देखें तो उसके जस्ट ट्वीट के नीचे स्टूडेंट्स ने ऐसे ऐसे मार्क्स किए, एक सौ दो मार्क्स का मैं सारे इंक्लूड नहीं कर सकता ट्वीट्स, तो आप देखें तो इसमें एक आधे में ट्वीट्स आपको इंक्लूड किए हैं। तो इसके एक सौ दो मार्क्स आए हैं और ये हंड्रेड मार्क्स का ही था, तो एक सौ दो मार्क्स इसके कैसे आ गए? तो इसकी ऑथेंटिसिटी पे तो मैं नहीं सवाल करता, बट ये जो पर्सन है इन्होंने रेलवे मंत्री को लिखा है, इसके बारे में लेटर्स लिख रहे हैं। आप देखें तो स्टूडेंट्स की क्या डिमांड है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो उनका रेलवे ग्रुप डी में भर्ती हुए घोटाले की जांच दोबारा हो और दोबारा रिजल्ट घोषित किया जाए। ये मतलब नॉर्थ वेस्ट रेलवे को लिखा गया है। ये कुछ स्टूडेंट्स हैं जो प्रोटेस्ट कर रहे थे, उन्होंने ये ज्ञापन दिया है, अपनी मांग से अवगत कराया गया है। नॉर्मलाइजेशन के बारे में पारदर्शिता बरती जाए, मतलब कैसे नॉर्मलाइजेशन किया उसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स बताई जाए। और ये हंड्रेड में से मार्क्स आ रहे हैं तो ये एक सौ दो, एक सौ तीन इस तरह के मार्क्स स्टूडेंट्स के कैसे आ सकते हैं उसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स बताई जाए। और ये जो इसकी जो मिनिमम क्वालिफिकेशन रखी गई थी उसके उस हिसाब से रिवाइज रिजल्ट आना चाहिए, उसकी कट ऑफ भी उस हिसाब से रहनी चाहिए। और ये सी बी टी टू की भी मांग कर रहे हैं कि कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन आप सेकेंड रख दीजिए अगर आप इसमें कुछ नहीं कर सकते। और एक ये सिक्स डिमांड है कि इनके रॉ मार्क्स बताए जाएं कि जिस मतलब उनके नॉर्मलाइजेशन से पहले उनके मार्क्स कितने थे, उसके बाद में मार्क्स कितने आए हैं, तो उस मार्क्स की भी बा, बात की जा रही है। और जैसे एक साथ सौ बच्चे उसमें पास हो गए पटना वाले सेंटर में, तो उसका पीछे क्या रीजंस है उसको बारे में भी आपको बताया जाए कि इस और एक मतलब छठ आठवीं डिमांड है कि कई स्टूडेंट्स के मार्क्स बीस से चालीस मार्क्स तक बढ़े हैं, कई स्टूडेंट्स के मार्क्स कम हुए हैं, तो उसका मतलब क्या कुछ है, उसका कुछ रीज़न पारदर्शिता से उनको बताया जाए। तो ये स्टूडेंट्स की कॉमन वरीज हैं, ये जेन्युइन वरीज हैं। बट आप देखें तो railway student R R B group D वालों की तादाद एक करोड़ के आसपास है, तो आप सोचें कि इलेक्शन टाइम में गवर्नमेंट इनका गुस्सा मोल लेना नहीं चाहेगी। तो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि ये रिवाइज रिजल्ट आए, रेलवे अपनी ऑफिशियल्स अपनी गलती माने, और ये पॉसिबिलिटी है कि इसमें बहुत जल्दी कुछ आप स्टेप रेलवे ऑफिशियल्स की साइड से देख सकते हैं। अभी देखें तो इन पे प्रेशर बिल्ट अप होना चालू हो गया है क्योंकि काफ़ी न्यूज़पेपर्स भी इसको कवर कर रहे हैं और काफ़ी टीवी चैनल्स भी इसके बारे में बता रहे हैं। और आप देखें तो सोशल मीडिया पे भी आप जैसे इसमें ट्रेंड कराया जा रहा है, हर जगह जगह इसके बारे में न्यूज़ स्प्रेड हो रही है, जैसे जैसे प्रदर्शन हो रही है, रेल रोक की जा रही है, तो रेलवे ऑफिशियल स्पेस पे प्रेशर बन रहा है। और आप देख सकते हैं आने वाले एक दो दिन में इसके बारे में आपको कुछ अच्छी खबर मिल सकती है। आप देखें तो एक दुखद खबर भी है कि एक रेलवे ग्रुप डी का छात्र था, उसने मतलब अपनी सुसाइड कर लिया है, जान दे दी है। तो मेरी रिक्वेस्ट है स्टूडेंट से कि अभी देखिए आप देखें तो एन टी पी सी में भी आपकी काफ़ी सारी वैकेंसीज़ है, तो आपको ऐसे निराश होने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये सिर्फ एक एग्ज़ाम है, ये कोई लाइफ का रिजल्ट नहीं है, सिर्फ एक एग्ज़ाम का रिजल्ट आया है। तो ऐसे निराश होकर ऐसे स्टेप्स लेने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। आप थोड़ा बोल्ड रहिए और कोई अगर आपको लगता है कि कुछ गलत हुआ है तो उसके खिलाफ आप लिख सकते हैं, ट्विटर पे लिखिए, हमें लिखिए, कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कीजिए, बट ऐसे स्टेप्स ना लें। अभी रेलवे एन टी पी सी का भी एग्ज़ाम है तो आप उसकी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखें। तो आप देखें तो अभी रिवाइज रिजल्ट आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो गए हैं, क्योंकि इसमें गड़बड़ियाँ बहुत बड़े लेवल पे हुई है। और आप देखें तो इसमें मतलब एक ऑप्शन है कि या तो ये टेक्निकल मिस्टेक है या फिर इसमें सही में घोटाला है, जैसे स्टूडेंट्स उसका क्लेम कर रहे हैं। तो अगर घोटाला होता तो मुझे नहीं लगता कि इतने बड़े तादाद पे होता, ये थोड़े छोटे लेवल पे होता और इतने न्यूज़ में भी नहीं आता। बट अब जैसे इसके टेक्निकल मिस्टेक के ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं, क्योंकि जैसे इसमें इतने सारे स्टूडेंट्स के आए हैं, नॉर्मलाइजेशन में वो इतने बड़े डेटा को कंपनी हैंडल नहीं कर पाई जो टी सी एस थी, तो उस वजह से काफ़ी स्टूडेंट्स के मार्क्स अनइवन आए हैं, किसी का पता नहीं चला। तो उस रिवाइज रिजल्ट आना, मतलब ए एल पी में देखे तो उसमें रिवाइज रिजल्ट आया था कुछ टाइम के बाद में, क्योंकि उसमें भी वो डेटा हैंडल नहीं हो पाया था, उनसे काफ़ी सारी मतलब रिजल्ट में वरीज थी, प्रॉब्लम्स थी। तो उस हिसाब से आप देखें तो इसमें भी रिवाइज रिजल्ट आना शॉर्ट लग रहा है। और अभी आप देखें तो इसका नोटिफिकेशन भी कुछ दिनों में आ जाएगा, तो most probably revise result will come, आपका आपका रिजल्ट आएगा। और अब जैसे इसके बारे में कुछ भी नई अपडेट आती है तो सबसे पहले हम आपको फेसबुक और हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन मतलब अपडेट करते हैं, तो आप इस दोनों को ज्वाइन कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। और इस वीडियो में इतना ही। जैसे ही कोई नई अपडेट आएगी प्रोटेस्ट के बारे में या फिर इसके कैंसिलेशन का कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन आता है तो मैं उसके बारे में आपको सबसे पहले अपडेट करूंगा। अभी रेलवे के हो सकता है कि आज या कल में आपको इसके बारे में अपडेट देखने को मिले, बट मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि आपका रिवाइज रिजल्ट आएगा, क्योंकि सरकार इस टाइम पे एक करोड़ स्टूडेंट्स का गुस्सा मोल लेना नहीं चाहेगी। तो आप देखें तो एक दो दिन में आपको इसके बारे में न्यूज़ आ सकती है, ऑफिशियली रेलवे ऑफिशियल इसके बारे में कुछ कह सकते हैं। सो, इस वीडियो में इतना ही। जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। और जैसे इसके बारे में कोई नई अपडेट आएगी तो सबसे पहले मैं आपको अपडेट करूंगा, तो सब्सक्राइब कीजिए और अप टू डेट रहिए आने वाली सभी इन्फॉर्मेशन के बारे में। सो, इस वीडियो में इतना ही। So thank you for watching.